एक सखी कहती है राम जी से अरे ए पहुना ये ही अरे मिथिले में रहुना ए पहुना ये ही मिथिले में रहुना राम जी बोले यहां का होगा बोले अरे सबसे असली मसा तो ही परसुरार में जोने सुखबा ससुरारी में तोने सुखबा का कौहूना ए पौहूना एही मिधिले में रहूना लक्षमन जी बोले लाब बताओ तब रहेंगे बिना लाब क्या हम लोग नहीं रहेंगे बोले लाब सबसे पहला लाब आपके भहिया का इनका लाब बताओ का लाब है मेरे भहिया का रहने से बोले देखो कितने करिया है आपके भहिया रूखेंगे न तो हम लोग रोज सबेरे उबटन मलिके इतर से न हवाइब एक महीना के भीतर करिया से गोर बनाएब जूठ कहत ना बानी तनी को बस मौका एगो देहूना एप हूना एही मिठिले मेर रहूना कहती है आपके भहिया को करिया से गोर बना देंगे लक्षवण जी बोले ते उनका लाब है हमार लाब हमार का लाब है बोले पता है आपको निति नवीन मन भावन ब्यंजन पर सब कंचन थाली हो स्वाद भूख बढ़ी जाई सुनी साली सरहज के गारी हो स्वाद भूख बढ़ी जाई सुनी साली सरहज के गारी और भोजन कराते समय बीच बीच में करबनी हो रा का कि औरी कुछ वूले हूना ए पहुना ए ही मिथिले में रहुना लक्षमाद भूख बाबा भूख बनिया वडिया खाने को मिलेगा अच्छा भूले अच्छा ठीक है हमार हो गया हमरी बादो दुठ्य हमार भाई है उन्हों बोलते नहीं है उनके बदले हम हम बोलते है हम भईया का लाभ हमारा लाभ कि हमरी दुठ्य भाई का लाभ बता Diesma हीयाकार 6 ृट्रुवन का गैना कालाव बोली इनको कमला बिम लादू धन् जिजरी रोज खेलाएव हो जिजरी जानते हैं जिज़री ने का विवाहा बिहार अद्धा की जिजरी कहते हैं कमला बिमला दूध मती में जिजरी रोज खेलाईबो सावन में कजरी गागा के जूला रोज जूलाईबो सावन में कजरी गागा के जूला रोज जूलाईबो और पवन देव से करब चिरोरी का कितनी धीरे धीरे बहुना ए पहुना एही मिठिले मेरा उना इतने प्यार से कोई रहने के लिए कहेगा तो कौन जाना चाहेगा और सही बताएं ससुराल से जाने का मन भी नहीं करता हमारे महराज जी कहा करते कहीं भी देखो जाओ बहुत बढ़ियां लेकिन कब तक रहना चाहिए इसका भी नियम है कब तक रहना चाहिए भाई जब तक सबजी बदलती रहिए तब तक रहिए वहाँ पर और जिस दिन सबजी रिपीट भया कालियो आलू पटल आजियो आलू पटल परसो भी आलू पटल फिर इसका मतलब अब घर वाले नहीं चाहते हैं क्याब रहिए फिर बोरा विस तरह बांद के बाहते चल दीजिए हाँ